नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बॉडी बिल्डर Rachel McLish के बारे में। तो दोस्तों, अगर आप Rachel McLish को पसंद करते हैं तो वीडियो को कर लीजिएगा लाइक और चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब ताकि आपको ऐसी नई वीडियो देखने को मिल सके। तो दोस्तों, स्वास्थ्य, पोषण और शरीर विज्ञान की छात्रा रही Rachel ने महिला बॉडी बिल्डिंग पत्रिकाओं से प्रेरित होकर पहलवानी की दुनिया में कदम रखा। 1980 का दशक Rachel के लिए बहुत ही कारगर साबित हुआ। इन्होंने दो बार मिस ओलंपिया का खिताब अपने नाम किया, लेकिन उनका यह सफ़र इसलिए खास होता जाता है क्योंकि मिस ओलंपिया का खिताब जीतने वाली वो पहली महिला थी। उन्नीस सौ चौरासी में इन्होंने पहलवानी से संन्यास लेने का निश्चय किया। जितना समय भी वह पहलवानी के मंच पर रही, इन्होंने जीत जीत को खुद से दूर नहीं जाने दिया। वह बॉडी बिल्डिंग पत्रिकाओं पर सबसे ज़्यादा बार छपने वाली महिला पहलवान थी। एक दशक तक पहलवानी में अपना रुताब जमाने के बाद इन्होंने उन्नीस सौ बानवे में फिल्म जगत में शुरुआत की। तो दोस्तों, आज हमने जाना महिला बॉडी बिल्डर Rachel McLish के बारे में। तो दोस्तों, अगर आपको ये मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों मेरे वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और ऐसे नए वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
You always want what you can't have, and while you have it, you can. Still my heart the moment.